दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी टिप्स लेकर आई हूँ तो वीडियो में आगे तक बने रहेगा। अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा चैनल को। दोस्तों, इस तरीके की माचिस की डिब्बी जो हमारे पास होती है सर्दियों में, बरसात में, इनके मसाले गीले गीले से हो जाते हैं और जो कि निकलने लगते हैं। माचिस बिल्कुल अच्छी तरीके से नहीं जलती है तो उसके लिए आपको करना क्या है, चावल के कुछ दाने लेने हैं और इस तरीके से माचिस की डिब्बिया में डाल देनी है और इसे अच्छी तरीके से हिला देना है। तो इससे क्या होगा कि इसके सारा मॉइस्चर इस चावल में आ जाएगा और ये बिल्कुल अच्छे बने रहेंगे और आपकी माचिस बिल्कुल ख़राब नहीं होगी, इसके मसाले इसी तरीके से बने रहेंगे। तो अगर tips पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। दूसरी tips है हमारी इन गुड़ के पाक को लेकर। दोस्तों, अभी ठंडियों का मौसम है तो रोज़ कुछ ना कुछ तिल के लड्डू या चिक्की बन ही रहे हैं। तो इस तरीके से आप जब गुड़ बनाते हैं तो उसमें बेकिंग पाउडर चुटकी भर डाल दीजिए तो वो ना आपके लड्डू चिपचिपे बनेंगे और ना ही टाइट बनेंगे, बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। तो ये tips आपको कैसी लगी बताइएगा। तीसरी tips हमारी आटा को लेकर। दोस्तों, जब हम आटा गूंथते हैं तो थोड़ा बहुत बच जाता है और जब हम उसे बाद में रखते हैं फ्रिज में तो वो काले हो जाते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या, सरसों का तेल लेना है इस तरीके से और उसे अच्छी तरीके से आटे पे डालते हुए मिलाना है। देखिए मैं बता रही हूँ किस तरीके से मिलाना है। ऊपर से केवल पोत के मत छोड़ दीजिएगा, उसे अच्छी तरीके से मैं बता रही हूँ किस तरीके से मिलाना है। ऐसे हमें अच्छी तरीके से मिला के इसे थोड़ा सा गूंद लेना है। दोस्तों, ये बहुत छोटे छोटे से tips होते हैं जिनकी वजह से हमारे घर के काम आसान हो जाते हैं। ये देखिए, इसे अच्छी तरीके से ऐसे मिलाना है। मैं आपको दोनों हाथों से मिलाकर दिखा रही हूँ। दोस्तों, हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियो हैं, प्लीज़ जाकर देखिएगा। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से हम मैंने अच्छी तरीके से इसे मिला दिया। आपको भी बिल्कुल इसी तरीके से मिलाना, आपके आटे की रोटी बहुत सॉफ्ट बनेगी और आटा काला भी नहीं पड़ेगा। आप चाहे जितने दिन भी इसे रखें। इस तरीके से देखिए मैंने कर लिया है। अब आपको करना क्या है, जिस भी डिब्बी में आप रखते हैं उसमें उस आटे को अच्छी तरीके से गोल करते हुए, देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको, इस तरीके से आपको रखना है। देखिए आटा कितना सॉफ्ट भी हो गया है तेल लगाने की वजह से। अब आपको क्या करना, थोड़ा सा तेल ऊपर लगा लेना है इसके, इस तरीके से इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगाना है। और उसके बाद आपको किसी भी अच्छे टाइट ढक्कन से जिसमें इसमें हवा ना जा सके, इस तरीके से बंद कर देना है। तो अगर हमारी tips पसंद आई हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। जय माता।